ऐसा तो कोई अंत्रगवादियों को गिर्बदार करने के लिए 500 सिपाई और चार बशें 20 थोटी गाडिया शे बजे तो यहां आगे थे आठ बजे से पहले उस मूर्ति को भी खाड ले गए और मैं आपके साथ हूँ किसी भी सीमा तक जाने के लिए इस बात के लिए हम और यह उरे का जो भी जन परतिन दिदी और जो परसासन है उनकी दलित समाज के परति कोई अंधर्दी नहीं है और यहां के समंद्र जो विदाएक है वो उस विदाएक से हम स्टेपिके मांग करते हैं कि बाबा साथ डोक्टर भिंगरा हम बेड़ करका है आपने इस टूच में फरक होया करें के लास गैंग मैं आउनी चाहाँ है मकी भी कर लो हकुम पूरी वेब सीरीज देखने के लिए डाउनलोड करें स्टेज एप आपने आपजी नमस्कार मेरे राव आरून ठे देख रहा हो जलको जुन जुन जुलको जुन जुन पर बहुत बहुत सव आ गया थे और आज अपर पूंचे हैं जुन जुन लुका है दोरासर गाहों का अंदर है प्रशासन का दौरा कुछ अतिकर्मन का नाम पर कुछ पूरो मामलों लेकि पूस्ताज बना करी कि पूरो मामलों लोगी समझ मायों है और के बनके द्वारा जोको सवयोग है वो गावनान मिलोगो तो वीडियो शेयर जरू करदें और लाश्ट तक देखनो है आपके जगर नहीं थी तो जिस बात के लिए SDM साब ये कह रहे हैं उस बात के लिए SDM साब से फिर हमने अनुरोध किया तो उन्होंने कहा कि ये मेरा विसे नहीं है ये पंचाइद राज का विसे है आप उन से बात कीजिए जिला परिसेद में जब उनके पास राठोड साब क अब को देरो हैं नहीं देरो वो लिएडिता हूँ उन्होंने शाहों का में परस्ताव दिया और हम और सरपंजी एर्जुन पोटों भी हैं जो आखवारों में चपी हैं दलीद महिलाएं कह रहे हैं जमीन हम तो कोई पसू बान लेते हैं हमारे गरीब लोग हैं तो बोले लोग क्या जूरत है अटाओ इसको सोला तारिक को इन्होंने फोर्स मांग रखी थी सोला को तो आये नहीं है और सोला को हमने फि पाउर है जब पंचाइद को बोड़ी है फुल अपना आप में तो आप इस बात के लिए पंचाइद के लिए अलोट में नहीं है क्या कोई दुनिया में बता दे हो पंचाइद के अनौसी के बिना और इस गाहों ने तो सेने की स्कूल को और खेल प्रिसद के लिए और यहा किया है हमारे उपर मंतरी जी का दबाव है यह क्लेक्टर साब के वर्ड थे और बोले हम कुछ नहीं मानें हम साब को फोन करते रहे वो नहीं मिले क्लेक्टर को आउस सब्सक्राइब और यह बोला कि या तो उस मूर्ति को उखाड़ लो वरना तो हम वह आलत करेंगे जो चाडियां शह बजे तो यहां आगे थे आठ बजे से पहले उस मूर्ति को भी खाड़ ले गए और इनको भी पिटा और पंदरा लोगों को एसी के लोगों को अरदुन जी को गिरबदार करके ले गए हमने कहा कि हम थाने का गेराव करेंगे तो इनको दो बसों में बरके औ और दी बूल हमने यह आपको सुना दे होंगे उसके बाद में आंदर ना सुरूगे और यह भी कलक साब को कहा कि आप कहरे हो अतिकरमन में नहीं होने दूँगा आपके 200 मिटर पे सभावती तैयब अली का और मकान पांच मंजिला जिसमें विजेंड रोडा और दोनों पार राजस्तान में नहीं होगा जिसने रोड के उपर पांच मंजिला मकान बना रखा है जिसमें पचास दुकाने हैं और रोड के उपर उसकी सीड़ी आएं वो डामर के सड़क पर खुलती है और बाविशे में टुटेगी वो एकदम मैं रोड पे हैं एकदम से मेलो और यह ब मैं यह का रहा हूं कि जितने भी यहां पे जन्परतिनी दीप सर्वे समाज के लोग आये हुए हैं मैं याका हूँ आप एक बार जाकर देख लो एक अगर पकी इंट भी आप दिखा दो इसमीन में अमारी लगाई हुई उनको यह कोई अतिकर्मन नहीं था दो बैसे बांद देते दिन में इसे बड़े-बड़े अतिकर्मन तो जिले में नहीं है क्या हर पग पग के उपर है हर एक फुट के बाद में अतिकर्मन है तो वह क्यों नहीं दिखता है एक दली समाज का कैसी दिख गया उनको आपके लेगे हैं हमारी बैन बेटी उसा सालों दिन अत्याच जिए लगवा से बैसा मने भी बोली है कि विकास हदिजारी बात जमीन हो पंचायद चीके सपाती दिखार का मेरे पास और कर्मचारी संग के कुछ लेंटा तो मैंने उनसे कहा कि आप लोग बुख्यमंत्री जी आपको टाइम दिया है आप वहां जा रहे हो तो उनसे कह देना कि सुमित्रा सिंग को भी आप से मिलना है इसलिए कोई समय बताएं मैं बताना चाहते थी उनको यह सब बात तो मुख्यमंत्री जी का जवाब सुनिये आप उनने का रहे मुझे तो सुमित्रा जी के घर जाना पड़ेगा और बहु जा और करके पूछूंगा उनसे इसलिए उनने यहां आने की अवश्रिक्ता नहीं है यह कहा मुख्यमंत्री जी ऑर अब मैं जाउंगी तब मैं जबर्दस्ति वहां पे उनके घर जाओंगी जबर् तो मैं सारी बात उन्हें बताऊंगी. मैं आपके साथ हूँ. किसी भी स्रीमा तक जाने के लिए इस बात के लिए हम गड़ेंगे. कोई भी स्रीमा आईदी होगी, तो उसके लिए लड़ेंगे. और यह भी जाते बग टे श्रीमान कलक्टिस साब को भी कहके जाऊंगी, कि तैयार हो जाओ, जनता तैयार है, तैयार हो जाओ, आप भी आपको जो कुछ कहना है, क्योंकि मेरे को SGO साब ने टेलिफोन किया, उन्होंने कहा, कि जिवो तो जमीन जो थी, सरकारी जमीन है, जबरदस्ती उसके उपर कबज कर लें से लोगवाग और बूरती को हमने नहीं तोड़ा, बूरती पंद्रह तारीक को लग गाई गया, आज उन्दीश हुई है, उन्होंने का चार दिन पहले, और हमने बूरती तो उन लोगों नहीं तोड़ी है, तो मैंने का, कि जो लगाएगा, बूरती वों क्यों थो बातों को आएं सच क्या है और जूट क्या है और उसके बात जाकर K तो हरिजन भायो मैं आप से कहना चाहती हूं, कि मैं आपके साथ हूँ, मैं किसी भी सीमा तक जाने के लिए तैयार हूँ, आप साथ रहना मेरे, मैं आपको विश्वास दिलाती हूं, कि इन दोशियों को इस बात की जरूर सजा दिलाइंगे, और जमीन आपने पी आपके पास लaking यह भी कहना चाहती हूँ अंबेट करची की बुटी दुबारा लगेंगी बडिया लके घब हN यहीं ५़िए अपने श्बदों के साथ मैं आप से लोगों का बहुत बहुत अभिवादन करती हूं कि सही बात के लिए आप सब लोग इखटे हुए हैं और इखटे होकर के हमें इस सच्चाई के साथ में जड़ाई को लड़ना है तो फिर आप इस परकार चाहिए तो फिर आगे देखेंगे नहीं प्रशाशन क्यों नहीं माने मुझे भरोसा है इस बात का प्रशाशन मानेगा बात और नहीं मानेगा तो फिर हम भी हमारे तरीके से करेंगे यह तो वो बताएंगे बूर्ती क्यों तोड़ी जिस व्यक्ति का बहुत महत्वपूर्ण है जिसे कहना चाहिए स्थान था संभीधान के निर्मान में उस व्य रखाओ कि बनाया है कि बीमराब जी के बाप की मूर्ती तो भी उखारी जाती वीक उपरतार हो कि ख़णोय किसी की भी मूर्ती हो कैसे उखाब सकते हैं मूर्ती लगी वी को यह जिए पूरी सोची समझे साधिस लेगा गया गलत बात है प्रशाशन ने किया प्रशाशन बुरा काम है अम्बेज करकी मूर्ती को तोड़ना छोटा अपराद नहीं है बहुत बड़ा अपराद है तो आस थे गाउंक अंदर पुंचरी से पहले भी मैं आजद भी थे हुरा हा के मामलोपूरो की है रागय को के प्लान रहो दरो की बतावा में तो सरकार से परेशान हा और रहे खोया है को जन पर निदी आएंगो जनता चुन दी ओ तो चार साल हो दो रांद रही हो और अब यह जाते जाते समय में मानतों इतनों परिशान कर रहे है एक अनुशची जन जाती गो एक सरपंच है पूरो पूरी विदान सवा में उन विचारे की पंचायथ में उ बहुत आदम का अच्छी मूर्ती लगाई उनने अना चुनावी रंजीस की वज़े से और एक बदले की बावना से दो दिन पहले अल सुवे जबकि गाउं सारो सोरे हो तो अनलोगा एक बहुती बरबरता पूरोग लोगों को घरों के अंदर बंद करके और अमेड़करजी की मूर्ती को उन्होंने विखन्डित कर दिया और इसमें वैसे तो सर्व समाजी बड़ा उद्वलित है और बड़ा कुंतित है लेकिन दलीत समाज तो निश्चित रूप से इस कारिये से बढ़ा आपको परताड़ित और गहनित समझ रहा है कि हमें तो इस कर दुनिया में जीने का इदिकार नहीं कि लागाएं कि यो जो को पूरो मामलों पूरो प्री प्लांट होसे टारगेट करेंड बिलकु टारगेट करके गयो है दलित वरग ने एकदम से प्रेशान करने के लिए और उन्हें आतंकी तरह कोसित करके और उन्हें सुन्य जी तरी और वो मिल्जूल के उरे के लोगाने दोरा सरकार ने और सही पुछो सही मानने में पूरे विदान सवाय के लोगा को ने अपमानित करही और इससे साथ दरसावा है कि एं सरकार की और उरे का जो भी जन्परतिंदी और जो परसासन है उंकि दलिट समाज के परति कोई एक तरफ सविंदान निर्माता भीम्राव अमेड़कर को देवता की तरह यहां पूरे देश में पूजा जाता है और हमारे पूरे भारत वर्ष के लिए बाबा साथ भीम्राव अमेड़कर एक भोती गैर और गोरु की महान परती मूर्ती है उसका इन लोगों ने इत्ता बत्त तरीके से उनको एक तरह से बुर्ती को विक्रिंट करके एक सीमिन है बताओ कि जी साब से बतारे हैं कि अगर मांग नहीं मानेगी जी साब से गावाला के साथ में आगा की रूपरेगा के रखेंगा बई में तो सारा लोगी जो भी भारती जनता पार्टी जुजनुकी है वा पूरी तरह से एकमत है और वैसे देखें तो माननी निरंदर मोदी जी की निती भी यही है कि मोदी जी की जो सरकार है उसने पहले संसिदी उद बोदन में कहाई ये था कि हमारी सरकार गाव, गरीब, दलित, उत्पूरित, अनुस्य जाती, अनुस्य जिन जाती कि उन सब के लिए समरपीत है, और जो मा ओता और बहने जो अपनी इज़त के लिए तरसरे, उनको मान समान देने के लिए कठीबत है और उसी को संकलब को लोके मोदी जी आगे बढ़ रहे हैं और उनी के सिपाई हम कार्य करता है, यहांके बीजे पे कार्य करता और उसी संकलब को सिद्धी तरक ले जाने के तरफ हम अगर से हैं और उसी कड़े में ये बाबा साथ अंबेड करका जो अपमान किया गया है उसके लिए हम सब एक जूठ हैं और निच्चित रूप से इस मूर्ति की जब तक स्थापना नहीं होगी हम सड़क से लेके सदन तक इंट से इंट बजा के रहेंगे और निच्चित रूप से इसके लिए जित्ता भी बड़ा जन्नादनल होसकेगा लोक्ताम तर्शम में किजे भी कदम पर पीछे नहीं हटेंगे दोरासर गाव में जो भीजंदर ओडा के कहने पर परसासन ने और जो बाबा भीम राव अम्बेटगर की मूर्ति को तोड़ा इस बात के लिए कभी हम बरदास नहीं करेंगे और नहीं परसासन चे दबने वाले हैं और नहीं दबेंगे और जो एक राकेश बीडियो को कलेक्ट साब कहरे हैं कि बीडियो ने मुझे फोर्स मांगी थी वो बीडियो है नहीं और एक ग्राम से लेवल का आदमी वो आज फोन नहीं उठा रहा तीन दिन से हम कर रहे हैं या वो आये मैदान में जो उसने फोर्स लेके आया तो आज याटा दे इनको सभी को दलितों को इस बात के लिए हम पूर्जोर से उस परसासन से मांग करते हैं उस मंतरी को भी जब तक बरकास नहीं हो जाएगा तब तक हमें इस बात की जाए हैं या मैटकर जी की मूर्टी नहीं लग जाएगी तब तक यह संगड़ जारी रहेगा नहीं किसी कलकिटर से दबते हैं नहीं किसी बीडियो से दबते हैं यह कहना पांचे हम मुर्दाबाद मुर्दाबाद दोरासर गाव में परसुन सुबह सुबह परसासन ने 400-500 पुलिस कर्मियों के साथ यहां पहुंचे तो ऐसे पहुंचे हैं जैसे कोई यहां कोई आतंकवादी छिपा हुआ है यह दलितों की कोलोनी है यहां अम्बेडगर साब की मूर्ती लगे वी थी उस मूर्ती को उन्होंने आते खंडित किया यहां गरीब लोग बाहर निकले तो महिलाओं के बच्छों के उनके साथ मार पीट की बड़ा बदर विवार किया और कोई भी नोजवान बाहर आया तो उ राडियों में यहां से ले गए 14-15 आद्मियों को ले गए और ले जाके थाने में भी नहीं उन्होंने पता नहीं कहां कहां गुमाया अंबेडगर साब की जब तक हमूर्ती दुबारा स्थापित नहीं होगी और जो परसासन ने गलतियां के इनको सस्पेंट नहीं किया जा को जब तक नीलंबित नहीं किया जाएगा जमीन जो यहां दुब्राण के नाम से अंबेडगर पर्क के नाम से अलोट्मेंट नहीं करके और बाबा साब का जब तक यह सरकार और यह परसासन स्थेच्चु नहीं लगाएगा दो-चार दिन के बाद में यह थाना यहां चल देने का और यह पूरे ग्रामवाशी काम करेंगे और पूरे जिले से संग्धन हम यह कह रहे हैं कि इनको जित्ती जल्दिया उसके लिलम्यत किया जाए और यहां के समंद्र विदाइक है और विदाइक से हम इस्टेप के मांग करते हैं कि बाबा साफ डोक्टर भींगरा अंबेड करका है आपने इस तोची तुडवाने का काम कैसे किया धन्यबाद जै भीम जै भारत और वीडियों पूरो देवान थान के लागे कि इसाब से गामवाडा और उर्जगार नेता बेड़ा हो रहे ही बेखेर हैंगी परसासन जोगर वो गलत करेंगी और थारीक उपर के राएगी परसासन जोगर वो कोई कर दबाब के अंदर है या फिर कारवाई को पर थारीक आया हमाने कमेंट मुखन जुरू दोगा वीडियों जोगे वो शेयर जुरू कर देनों है और जलको जुनुनुन के साथ आरो प्यार आए बनाए राको